दोस्तों ANXIETY का टॉपिक डिस्कस करूँ। दोस्तों, अगर आपको ANXIETY है, घबराहट रहती है, नर्वसनेस रहती है, बहुत डर लगता है, तो दोस्तों पहली बात तो एक कॉमन प्रॉब्लम है। मैं आज आपको कुछ टिप्स दूँगा, उनको फॉलो करना, अपनाना, बहुत हद तक ये प्रॉब्लम कम हो जाएगी। लेकिन साथ ही साथ एक बात बोलूँगा, अगर आपको क्लिनिकल ANXIETY है, बहुत एक्सट्रीम में घबराहट हो जाती है, नर्वस हो जाते हो, परेशान हो जाते हो, इस चीज़ ने आपकी लाइफ को ओवरटेक करा हुआ है, तो साइकेट्रिस्ट के पास जाओ, बिना डरे जाओ, कुछ दिन दवाइयाँ लो, पॉजिटिविटी को अपनाओ, लाइफस्टाइल में चेंजेस लाओ, जो मैं पॉइंट्स आपको बता रहा हूँ उनको फॉलो कर लो, सब सही हो जाएगा। और अगर जनरल ANXIETY है जो ज़्यादातर लोगों को होती है, तो डायरेक्टली इन पॉइंट्स को फॉलो कर लेना। दोस्तों, जिस पल कोई भी ऐसी चीज़ हुई, इवेंट हुआ, स्टिमुलाई आया जिससे आपको एकदम से घबराहट हो रही है, दिल की धड़कन बढ़ गई, माथे की त्योरियाँ चढ़ गई, टेंशन हो गई, मैं क्या करूँ, ये फीलिंग जैसे ही आपको आ रही है वैसे ही अपने दिमाग को एक्टिवेट करना है, अपनी सोच को एक्टिवेट करना है, रियलाइज करना है कि मुझे घबराहट हो रही है, मुझे ANXIETY हो रही है, जो कि गलत है, मुझे नहीं होनी चाहिए। ये इवेंट, ये चीज़ इतनी बड़ी नहीं है। कई लोगों को फोन कॉल से ANXIETY हो जाती है, किसी का फोन आता है तो कोई भी कारण हो सकता है, कोई खराब एक्सपीरियंस हो सकता है, वो इंट्रोवर्ट होंगे बहुत ज़्यादा, शाय होंगे। तो अगर आपको फ़ोन आने से ANXIETY हो रही है तो जैसे ही फ़ोन आ रहा है आपको घबराहट हो रही है, रियलाइज़ करो कि मुझे ANXIETY हो रही है जो कि गलत है। ये फ़ोन इतना ज़रूरी नहीं है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मेरी लाइफ से ज़रूरी नहीं है, ये मुझे बर्बाद नहीं कर सकता। कितना ही मेरा बुरा कर लेगा, उसके पार भी एक लाइफ है, लाइफ सुधर जाएगी। एक्सेप्ट करो, रियलाइज करो कि मैं एंशियस हो रहा हूं, जो कि गलत है, मुझे नहीं होना है। अपने आप से बात करो, लाइफ में क्या अच्छा है उसका एकदम से एहसास करो, नहीं मेरी लाइफ अच्छी है, ये चीज़ इतनी बड़ी नहीं है, लाइफ में बहुत कुछ अच्छा भी है। इस तरीके से रिएक्शन को बदलना है। सबसे पहले रियलाइज करना है कि ANXIETY हो रही है मुझे, फिर अपने रिएक्शन को चेंज करना है, अपने दिमाग से लड़के, अपनी परिस्थिति से, अपने पल से लड़के। दोस्तों, जितना आप अपनी ANXIETY से, जो सब्जेक्ट मैटर है, जो कॉज है, जिस वजह से आपको ANXIETY हो रही है, जितना उससे दूर भागोगे उतना ही बड़ा बन के वो आपका पीछा करेगा।
वो ऐसी चींटी है जो आपके पीछे चल रही है और अगर आप आगे भागने लगे तो राक्षस बन जाएगी। सड़क पे कुत्ते देखे होंगे, अगर वो आपका पीछा कर रहे हैं, आप भागने लगे तो वो और तेज भागेंगे, आपको काटने को दौड़ेंगे। और पीछे मुड़ गए, उनको घूर दिया तो दुम दबा के भाग जाएँगे। तो ऐसे ही जितना एंजाइटी से भागोगे, सब्जेक्ट मैटर से भागोगे जो आपको परेशान कर रहा है, उतना ही वो बड़ा बन जाएगा, आपको डराएगा, धमकाएगा, परेशान करेगा। तो एंजाइटी के सब्जेक्ट मैटर को एक्सेप्ट करना है, उसको फेस करना है, उसका सामना करना है, उसका सोल्यूशन निकालना है। इस दुनिया में कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जिसको इंसान एक्सेप्ट ना कर पाए, जो कॉमन ना हो, बहुत लोगों के साथ ना होती हो, जिसके पार एक जीवन ना हो। कितनी ही बड़ी परेशानी आई है, उसको एक्सेप्ट करना, एम्ब्रेस करना बहुत ज़रूरी है। ये मेरे साथ हुआ है, हो सकता है, ये मेरी लाइफ से ऊपर नहीं है। और उस चीज़ को आपको डीपली समझना है, उसके बारे में नॉलेज एक्वायर करनी है, उस टॉपिक से भागना नहीं है। आपके साथ किसी ने बुली किया, आज आप लोगों से डरते हो, सोशल एंजाइटी है, तो उस बात को डीपली समझो कि वो इंसान गलत था, वो घटिया और छिछोरा इंसान था, इनसिक्योर इंसान था, जिसकी लाइफ में खुशी का कोई जरिया नहीं था, इसलिए आपको बुली करा। उसके बुली करने का ये मतलब नहीं है कि दुनिया के सब लोग खराब हैं, बहुत लोग अच्छे भी हैं, आपसे प्यार भी करेंगे, ढंग से बात भी करेंगे। वो एक इंसिडेंट था, उस इंसिडेंट से ऊपर आपकी लाइफ है, आगे अच्छे एक्सपीरियंसेस भी आएंगे। सपोज किसी की मौत हो गई, किसी अपने की मौत हो गई, आप एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, छोटी-छोटी बातों पे एंजाइटी हो रही है, तो आप समझो कि मौत होना तो बहुत स्वाभाविक है, बहुत नेचुरल है, हर इंसान ने मरना है, जो पैदा हुआ है मरेगा, हर कहानी का अंत होना है, तो उस कहानी को अप्रिशिएट करना जरूरी है जो आपने उनके साथ जी है। उस इंसान को अपने अंदर जिंदा रखना है। हो सकता है आप उनके अंश हो, तो अब आगे से वो आपके अंदर जिएंगे, ऐसे उनको जिंदा रखना है। इस तरीके से उस टॉपिक को, उस चीज को आपने डीपली समझना है, गहराइयों में जाना है। जितना गहराइयों में जाओगे उतना ACCEPTANCE बिल्ड होगी, उतना समझ पाओगे, उतना डर निकलेगा। डर के भागना नहीं है। दोस्तों अगला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। DEPRESSION से लेके ANXIETY से लेके बहुत सारी चीजों का एक इलाज है, बिजी रहो। जितना दिमाग को बिजी रहोगे उतना ही इन चीजों से दूर रहोगे। जितना दिमाग को ऑक्यूपाइड रखोगे, मैं ये नहीं कह रहा अच्छी चीजों से ऑक्यूपाइड रखो, बाकी की टेंशनों से ऑक्यूपाइड रख लो। एक चीज को लेके बहुत ज्यादा ANXIETY है, उसके अलावा भी बहुत सारी टेंशन होंगी ना, उनको आगे ले आओ, उनसे अपने दिमाग को भर लो। वो आपको परेशान तो करेंगी लेकिन एंशियस नहीं करेंगी। प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी आपके अंदर आएगी, आप उनको सॉल्व करने का सोचोगे। या पॉजिटिविटी से भरो, अच्छी किताबें पढ़ो, अच्छी नॉलेज को गेन करो, हॉबीज को परस्यू करो।
दिमाग में वो एंजाइटी का सब्जेक्ट मैटर ही नहीं आना चाहिए, या तो कोई और टेंशन होनी चाहिए, कोई और हॉबी होनी चाहिए, कोई और कर्म होना चाहिए जो आपने करना है, जिसको ना करके आपका टाइम वेस्ट हो रहा है। जितना दिमाग ऑक्यूपाइड रहेगा, स्ट्रेस से, एंजाइटी से, DEPRESSION से दूर रहोगे। जितना दिमाग खाली रहेगा, थॉट्स का लूप बनते चले जाएगा, पहाड़ बनते चले जाएगा, राई का पहाड़ बन जाएगा, उतना ही आप परेशान रहोगे। पढ़ाई पे फोकस नहीं कर पा रहे, जितनी पढ़ाई हो रही है उतनी करो, बाकी चीजों पे फोकस रखो, एंटरटेनमेंट करो। धीरे धीरे इस जंजाल से बाहर निकलना है, फिर पढ़ाई भी अच्छे से हो जाएगी। तो ANXIETY से, स्ट्रेस से, DEPRESSION से आगे बढ़ने का तरीका है बिजी रहो। दोस्तों, बहुत ही जरूरी पॉइंट है ACCEPTANCE। जो हुआ है उसको एक्सेप्ट करना, अपनाना। मेरे साथ हुआ है, मेरी कहानी का पार्ट है, मेरी कहानी का चैप्टर है, ये मेरा है। कोई बहुत बड़ी चीज चली गई, बहुत बड़ा FAILURE आ गया, नौकरी चली गई, एक्सीडेंट हो गया, जो भी हो गया वो मेरा है, मेरे साथ होना था सो हो गया, इसको मैं हटा नहीं सकता, अपने जीवन से निकाल नहीं सकता। मेरा जीवन अब इसी के साथ चलेगा, यही मेरा नया जीवन है। पुराना जीवन जो था सो था, पहले मैं अमीर था, ज़्यादा स्वस्थ था, जो भी था वो मर चुका है, वो अलग जीवन था। अब ये नया जीवन है, इन परिस्थितियों के साथ मुझे जीना है, एडजस्ट करना है, इनमें अपना बेस्ट देना है। सेहत भी अगर आपकी सही नहीं रहती तो ये नया जीवन है, नया स्टिमुलाई है, इसमें अपना बेस्ट देना है, इसके हिसाब से जीना है। कोई इंसान हैंडीकैप हो जाता है, परमानेंट डिसेबिलिटी आ जाती है, तो कई लोग तो परेशान रहते हैं कि मेरा पहले वाला जीवन क्यों वापस नहीं आ सकता, वो दुखी रहते हैं। जो इंसान एक्सेप्ट कर लेता है कि आज से मेरा जीवन यही है, मेरा एक हाथ नहीं है तो यही मेरा अब जीवन है, इसी के साथ चलना, इसी में बेस्ट देना है, अपने कर्म करने जितने मैं कर सकता हूं, ये एटीट्यूड लेके चलोगे तो निश्चिंत ही आगे बढ़ जाओगे। ऐसा कुछ नहीं है जो आप अचीव नहीं कर सकते। और पिछली लाइफ से कनेक्टेड रहोगे, एक्सेप्ट नहीं करोगे, भागते रहोगे तो एंशियस रहोगे। जैसे ही वो चीज आपके दिमाग में आएगी परेशान हो जाओगे, क्योंकि आप उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहे। आपने अपने एक्सीडेंट को एक्सेप्ट नहीं करा तो जब भी उसका थॉट आ रहा है, या कोई इंसान मर गया उसको एक्सेप्ट नहीं करा, तो जैसे ही उसका ख्याल आएगा वैसे ही घबरा जाओगे, एंशियस हो जाओगे, धड़कनें बढ़ जाएँगी, कुछ नहीं कर पाओगे। समझ रहे हो ना बात को? जितना एक्सेप्ट कर लोगे, अपना लोगे, उतना ही उसका इफेक्ट आप पे कम हो जाएगा। ANXIETY होगी, बहुत कम होगी, आपको रियलाइज भी नहीं होगी, आपकी लाइफ का एक पार्ट बन जाएगी, उसके साथ आप आगे बढ़ पाओगे। और फिर वो धीरे-धीरे इतनी कम हो जाएगी कि आपको समझ में भी नहीं आएगा कि आप एंशियस हो रहे हो, नहीं हो रहे हो। दोस्तों, जो भी आपकी एंग्जाइटी का कारण है, कोई टॉपिक है, कोई इंसिडेंट है, कोई सर्कमस्टांसेस थे जो हो चुके हैं, बार बार उसको रिकॉल मत करो, जान जान के याद मत करो, लोगों से डिस्कस मत करो, लोग डिस्कस भी कर रहे हैं उनको मना कर दो, प्लीज इसके बारे में कोई मुझसे बात नहीं करेगा। मैं आपको बता रहा हूं, मेरे ग्रैंडफादर की डेथ हो गई, वो मेरे लिए मेरे माँ बाप से भी ऊपर थे, आज भी मेरी लाइफ को वही संभाल रहे थे, चौबीसों घंटे उनको मेरा ही ध्यान रहता था। कोविड से उनकी डेथ हुई, बहुत परेशानी में मरते हुए बहुत परेशानी भोगी उन्होंने। तो उनकी डेथ को मैंने एक्सेप्ट करा। मरना तो था ही, अकेले नहीं मरे, बहुत सारे लोग मरे हैं और उनको मरना तो था ही, दिल से एक्सेप्ट करा। और अब मैं लोगों से उस बारे में बार बार डिस्कस नहीं करता। कोई मुझसे कहता है कि बहुत दुख हुआ ही हुआ, मैं कहता हूँ कोई बात नहीं, जो हुआ सो होना था, हम इस टॉपिक को ना डिस्कस करें तो अच्छा है। और मेरे सब घर वालों को पता है कि इस टॉपिक को मेरे सामने डिस्कस नहीं करना, सिंपल सी बात है, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। मैं उस टॉपिक को अपने सामने नहीं ला रहा। इसका मतलब ये नहीं कि मैं उससे भाग रहा हूं। जैसे मैंने पहले पॉइंट में बताया था कि अपने परेशानी से भागो मत। कुछ ऐसे इंसिडेंट हैं जो हो चुके हैं पास्ट में, जो आपको एंशियस कर रहे हैं, उनको एक्सेप्ट कर लिया, समझ लिया क्यों हुए हैं, उसके बाद उनको बार बार जीवन में मत लेके आओ। लाइफ में और बहुत कुछ है, उस पर फोकस रखो, उसके बारे में डिस्कशंस कम कर दो, ऑटोमेटिकली एंजाइटी कम हो जाएगी। दोस्तों, अपनी लाइफ को स्ट्रांग बनाओ, पॉजिटिव बनाओ। कैसे पॉजिटिव बनाओगे? SPRITUALITY को समझो, लाइफ से डीपर कनेक्शन बनाओ, लाइफ के बारे में पढ़ो, धर्म का सहारा ले सकते हो। धर्म हमें भगवान से, SPRITUALITY से नज़दीक लेके जाते हैं, इस लाइफ से डिस्कनेक्ट करते हैं, डिफरेंट बनाते हैं। धर्म का सहारा लो, लोगों की हेल्प करो, दान दो, चाहे शिक्षा दान दो, अन्न का दान दो, जैसे भी हो दान दो, हॉबीज को परस्यू करो, एक्सरसाइज करो, जितनी भी पॉजिटिव एक्टिविटीज हैं कुछ भी चुन के अपनी लाइफ में उनको मैनिफेस्ट कर लो, अपनी लाइफ का पार्ट बना लो। जितनी ज्यादा लाइफ में पॉजिटिविटी आएगी उतनी ही नेगेटिविटी दूर जाएगी, चाहे वो ANXIETY ही क्यों ना हो। ये बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड अटैक तो नहीं है, लेकिन ये एक ऐसी चीज है जो आपकी लाइफ में पॉजिटिविटी ले आएगी और ऑटोमेटिकली जितनी भी नेगेटिविटी हो, चाहे वो DEPRESSION हो, ANXIETY हो, STRESS हो, उनको आपकी लाइफ से अलग कर देगी। दोस्तों, अगली बात है, जितनी ज्यादा आप लाइफ में एक चीज को, एक पर्टिकुलर चीज को इंपॉर्टेंस दोगे, चाहे वो इंसान हो, परिस्थिति हो, FAILURE हो, SUCCESS हो, पैसा हो, कुछ भी हो, जितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस एक चीज को दोगे उतना ही ज़्यादा वो आपको एंशियस करेगी। आप उसके लिए घबराओगे, टेंशन में आ जाओगे, स्ट्रेस में आ जाओगे। दोस्तों, लाइफ कभी भी एक चीज़ के बारे में नहीं होती, लाइफ में बहुत सारी चीज़ें एक साथ चलती हैं। आपकी मेमोरीज, आपका रूटीन, आपका हर आने वाला पल, आपका काम, आपके प्यार करने वाले लोग, आपकी हॉबीज, आपकी सोच, आपके सपने, आपकी हेल्थ, आपका शरीर, बहुत सारी चीज़ें हैं एक साथ चलती हैं। सब चीज़ों पे बराबर बराबर फोकस लगाओ, सब चीज़ों को वैल्यू दो, इंपॉर्टेंस दो, एंजॉय करो। किसी एक चीज़ को अपने सर पर बिठाओगे तो वो आपके सर को दबा देगी। कोई इंसान छोड़ के चला गया है और आपको एंजाइटी हो रही है, मतलब आपने उस इंसान को ओवर इंपॉर्टेंस दी है। वो एक इंसान आपकी लाइफ को डिफाइन नहीं करता, बहुत सारे लोग होंगे। कोई प्यार करने वाला छोड़ के चला गया तो माँ बाप भी तो हैं जो सालों से प्यार कर रहे हैं, भाई बहन भी तो हैं, कुछ दोस्त भी तो हैं, और आप खुद भी तो हो। उस इंसान के परे भी आपकी लाइफ है। एक सपना पूरा नहीं हो पाया, यूपीएससी का ड्रीम देखा नहीं पूरा हो पाया, अटेम्प्ट्स खत्म हो गए, उसके अलावा भी आपकी लाइफ है, आपका रूटीन है, और भी बहुत कुछ कर सकते हो, पैसा भी कमा सकते हो, ड्रीम्स भी पूरे कर सकते हो, खुश भी रह सकते हो, और भी करियर बना सकते हो। लेकिन आप एक चीज को बहुत ज्यादा ओवर इंपॉर्टेंस दे देते हो या एक इंसिडेंट को बहुत ज्यादा ओवर इंपॉर्टेंस दे देते हो, उस वजह से आपको एंग्जाइटी हो जाती है। तो लाइफ को एक बैलेंस तरीके से जियो। जहां भी आप किसी को भी ओवर इंपॉर्टेंस दे रहे हो, चाहे वो सिचुएशन हो, सर्कमस्टेंस हो, लोग हो, सक्सेस हो, कोई भी चीज़ हो, अपने आप को समझाओ कि इस चीज़ को लिमिटेड इंपॉर्टेंस देनी है। इसके ऊपर भी मेरी लाइफ है, मेरी लाइफ इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये भगवान का दिया हुआ एक तोहफा है जो एक बार मिला है मुझे इस कॉन्शियसनेस में, इसको अच्छे से जीना है। सुख दुख जो भी आए, परेशानी जो भी आए, उसको पार करके जीना है। दोस्तों, वैसे तो मैं लोगों को कहता हूं कि हर पल में जियो, लेकिन जिनको एंग्जाइटी हो जाती है, जिनके लिए वो पल ही डेंजरस खराब बन जाता है, उनको नुकसान पहुंचाता है, अपने अंदर समेट लेता है, उनको मैं समझाता हूं कि उस पल से जो वो एक खराब पल आया है उससे बाहर निकलना सीखो। आपने उससे बाहर निकलना है, उसके अंदर फंसना नहीं है, उसको इतनी रिलेवेंस, इतनी इंपॉर्टेंस नहीं देनी है। अपने पास्ट की मेमोरीज याद करो, फ्यूचर के बारे में सोचो, आगे क्या करना है वो सोचो, लाइफ में और क्या है वो सोचो। किसी भी तरह उस पल से बाहर निकलना है, उसके चंगुल से बाहर निकलना है। जितनी ये बातें आपके दिमाग में जा रही होंगी ना, इनको समझ पा रहे होगे, उतना ही फॉलो कर पाओगे, उतनी ही हेल्प मिलेगी।
और दोस्तों, सबसे एंड में सबसे ज़रूरी पॉइंट बोलूँगा, आपको एंजाइटी है या स्ट्रेस है, जो भी है, सबसे ज़रूरी है रियलाइज करना कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम है, ये एक प्रॉब्लम है, एक्सेप्ट करना, और मेरे साथ ये प्रॉब्लम है वो भी एक्सेप्ट करना, और मुझे इसका सामना करना है, इससे लड़ना है, इससे हार नहीं माननी, इसको हराना है, और मैं कैपेबल हूं, मेरे अंदर इतनी क्षमता है, इतनी ताकत है कि मैं इसको हरा सकता हूं। सेल्फ बिलीफ रखना है, अपने अंदर कॉन्फिडेंस लाना है कि मैं इसको हरा सकता हूं। जिस दिन आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस, एक विल पावर डेवलप हो जाएगी अपनी परिस्थितियों से, प्रॉब्लम से लड़ने की, उस दिन कोई भी प्रॉब्लम इतनी बड़ी नहीं है कि वो आपकी लाइफ को बर्बाद कर दे दोस्तों, चाहे वो एंग्जाइटी ही क्यों ना हो। अपने एटीट्यूड को चेंज करना है, मुसीबत का, प्रॉब्लम का सामना करना है, और अपने आप को यकीन दिलाना है कि मैं इसका सामना करके जीत सकता हूं, इसको खत्म कर सकता हूं। ये यकीन कर लिया तो वो प्रॉब्लम भी खत्म हो जाएगी, ये यकीन नहीं कर पाए तो वो प्रॉब्लम खत्म नहीं होगी। दोस्तों, आज के लिए इस टॉपिक पर इतना ही शेयर करूंगा। कहने को बहुत कुछ है, बहुत सारे लोगों के मैसेज आ रहे हैं, खासकर आजकल कोविड की वजह से लोगों ने अपनों को खोया है, लोग बहुत टेंशन में हैं, एंग्जाइटी हो रही है, इसलिए मैंने डिटेल में इस टॉपिक को डिस्कस किया है और आगे भी करता रहूँगा। बाकी दोस्तों, स्ट्रांग रहो, खुश रहो, अपनी लाइफ पर फोकस रखो, सब सही होगा। All the best.